Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे daily current affair की सीरीज में 15 और 16 DECEMBER से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs की घटनाओं के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं current affairs से। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है कि हाल ही में हाल ही में फास्ट अटैक क्राफ्ट आईएनएस तारमुगली, ठीक है, इसका नाम याद रखिएगा, आईएनएस तारमुगली को किस नौसेना डॉकयार्ड में कमीशन किया गया है? तो इसको कमीशन किया गया है विशाखापत्तनम डॉकयार्ड में, ऑप्शन नंबर ए। विस्तार से जानते हैं, भारतीय नौसेना ने विशाखापत्तनम स्थित नौसेना डॉकयार्ड में आयोजित एक कार्यक्रम के तहत fast fast attack craft INS Tarmugli को कमीशन किया है। और आईएनएस तारमुगली एक तेज गति से हमला करने वाला जलपोत है, ठीक है, वेसल है, एक जलपोत है। तो वाइस एडमिरल संदीप नैथानी जो कि चीफ ऑफ मटेरियल हैं, इस कमीशनिंग समारोह के मुख्य अतिथि थे। इसका जो नाम रखा गया है अंडमान समूह के एक द्वीप के नाम पर रखा गया है। नेक्स्ट, हाल ही में किस बैंक ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन विकास बैंक, ठीक, जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट, ध्यान दीजिएगा, लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये है भारतीय स्टेट बैंक, ठीक, तो एसबीआई। तो भारतीय state bank SBI, State Bank of India ने देश में सौर परियोजनाओं को बढ़ावा देने के लिए जर्मन विकास बैंक केएफडब्ल्यू, ठीक है, तो जो जर्मन विकास बैंक है केएफडब्ल्यू के साथ 70 मिलियन यूरो, मतलब कि 630 करोड़ रुपए, ठीक है, 630 करोड़ रुपए की लाइन ऑफ क्रेडिट एलओसी पर हस्ताक्षर किए हैं। और एलओसी का जो उद्देश्य है भारत में सौर फोटोवोल्टिक्स पीवी, जो फोटोवोल्टिक्स प्रोजेक्ट्स हैं उनको बढ़ावा देना है। अगला प्रश्न है कि हाल ही में मिस इंडिया यूएसए, ठीक है, तो मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब किनको दिया गया है? तो ये हैं Rijul Maini, option number B. Michigan US की मेडिकल छात्रा रिजुल मैनी ने न्यू जर्सी में आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता में मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब अपने नाम किया है। और वहीं मैसाचुसेट्स की स्नेहा नाम्बियार को मिसेज इंडिया यूएसए, ठीक है, मिसेज इंडिया यूएसए घोषित किया गया। तथा पेंसिल्वेनिया की सलोनी राममोहन को, ध्यान दीजिएगा, सलोनी राममोहन को मिस टीन इंडिया यूएसए का खिताब दिया गया। इस वर्ष प्रतियोगिता की इकतालीसवीं वर्षगांठ है, जो भारत के बाहर सबसे लंबे समय तक चलने वाली भारतीय प्रतियोगिता है।
अगला प्रश्न यह है कि बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को, ध्यान दीजिएगा, किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? तो ये हैं एम एस धोनी, इनकी जो जर्सी नंबर है सात, इसको जो है रिटायर कर दिया गया है। देखिए, तो बीसीसीआई ने पूर्व कप्तान एम एस धोनी द्वारा पहनी जाने वाली प्रतिष्ठित नंबर सात जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है और बीसीसीआई ने यह फैसला धोनी की उपलब्धियों को सम्मान देने के लिए किया है। इससे पहले बीसीसीआई ने महान सचिन, महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर की जर्सी नंबर दस को रिटायर किया था। अब इस विशेष क्लब में धोनी का भी नाम जुड़ गया है। हाल ही में United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया है? तो ये हैं अंतिम पंघाल, ठीक है, अंतिम पंघाल। तो दो बार अंडर 20 विश्व चैंपियन और सीनियर विश्व कांस्य पदक विजेता अंतिम पंघाल तिरपन किलोग्राम तिरपन किलोग्राम को महिला वर्ग में United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में नामित किया गया है। और अंतिम पंघाल ने अपने सीनियर एशियाई चैंपियनशिप डेब्यू में रजत पदक जीता था। उनके शानदार प्रदर्शन को देखते हुए यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने उन्हें Rising Star of the Year 2023 से सम्मानित किया है। अगला प्रश्न, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सभी जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने की घोषणा की है? ठीक है, तो यह राज्य है Madhya Pradesh, option number B. Madhya Pradesh में सरकार सभी जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करेगी। और आकाशवाणी संवाददाता ने बताया कि मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में सरकार कुल 570 शासकीय महाविद्यालयों में से हर जिले एक कॉलेज को पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस के रूप में उन्नत करेगी और इन कॉलेजों के विकास पर 460 करोड़ रुपए से ज़्यादा खर्च किए जाएंगे। हाल ही में रक्षा मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज खरीदने के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो यह समझौता हुआ है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के द्वारा। रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए 10 साल की अवधि के लिए इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज खरीद के लिए भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल के साथ तिरपन सौ करोड़ रुपए, ये अमाउंट भी याद रखिए, कभी-कभी एग्जाम में जो ये अमाउंट्स भी पूछे जाते हैं, तो तिरपन सौ करोड़ रुपए से अधिक का सौदा किया है। और यह इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज भारी क्षमता वाली तोपों में उपयोग किया जाता है। ठीक है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड एक भारत सरकार के स्वामित्व वाली एरो स्पेस और रक्षा इलेक्ट्रॉनिक कंपनी है। ठीक है, ऑप्शन रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है। हाल ही में बीसीसीआई की ओर से किस क्रिकेटर के लिए अर्जुन, अर्जुन अवार्ड की सिफारिश की गई है? तो ये हैं मोहम्मद शमी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी।
बीसीसीआई ने भारत के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी का नाम अर्जुन अवार्ड के लिए दिया है और बीसीसीआई ने खेल मंत्रालय से शमी के नाम की सिफारिश की है। हाल ही में वनडे वर्ल्ड कप 2023 में शमी सात मैचों में 24 विकेट के साथ शानदार प्रदर्शन करते हुए सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के बाद अर्जुन अवार्ड, ध्यान दीजिएगा, अर्जुन अवार्ड खेल के क्षेत्र का भारत का दूसरा सबसे बड़ा अवार्ड है। तो पहला सबसे बड़ा अवार्ड क्या होगा? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश में तिरुवल्लुवर को समर्पित एक प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो यह है देश फ्रांस, ऑप्शन नंबर बी। तमिल वासियों के बीच प्रतिष्ठित सांस्कृतिक प्रतीक तिरुवल्लुवर तिरुवल्लुवर को समर्पित एक प्रतिमा का अनावरण फ्रांसीसी शहर सेरगी में किया गया और इस पहल को एक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक उपलब्धि माना जा रहा है। तिल्लू तिरुवल्लुवर एक प्रसिद्ध भारतीय कवि और दार्शनिक थे जो तिरुक्कुसांग के लेखक थे। उन्हें आमतौर पर वल्लुवर के नाम से भी जाना जाता है। हाल ही में साल 2023 में गूगल के टॉप 10 ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन है? तो ये हैं शुभमन गिल, ऑप्शन नंबर सी। साल 2023 के गूगल के टॉप ट्रेंडिंग एथलीट की लिस्ट में जारी कर दी गई है। इसमें भारतीय मूल के न्यूजीलैंड के क्रिकेटर खिलाड़ी रचिन रविंद्र टॉप पर हैं और वहीं भारत के युवा सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल टॉप टेन में जगह बनाने वाले इकलौते भारतीय क्रिकेटर हैं। American football player Damar Hamlin Google search में सबसे ज़्यादा ट्रेंड में रहे कौन? डामर हैमलिन। तथा गूगल के टॉप टेन ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में इन्हें पहले स्थान पर रखा गया है। हाल ही में किस सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र का शेष अवधि तक राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है? तो ये हैं डेरेक ओ ब्रायन, ठीक है, डेरेक ओ ब्रायन। तो डेरेक ओ ब्रायन को निलंबित कर दिया गया है। तो टीएमसी सांसद डेरेक ओ ब्रायन को उनके अभद्र व्यवहार के लिए संसद के शीतकालीन सत्र की शेष अवधि तक राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है। और राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने सदन में आसन के निर्देश की अवहेलना के लिए ओ ब्रायन को निलंबित किया। राज्यसभा में सदन के नेता पीयूष गोयल ने उन्हें सदन में निलंबित करने को लेकर एक प्रस्ताव भी पेश किया था।
अगला प्रश्न, हाल ही में किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है? तो ये हैं Nitin Sawhney, option number D. British भारतीय संगीतकार नितिन साहनी को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल के सदस्य में के रूप में नामित किया गया है और वह सलमान रश्दी की 1981 की बुकर पुरस्कार विजेता मिडनाइट चिल्ड्रेन, ध्यान दीजिएगा ये जो है सलमान रश्दी की बुक है मिडनाइट चिल्ड्रेन के स्क्रीन रूपांतरण के लिए जाने जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है। अगला प्रश्न, हाल ही में कौन सा राज्य एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश के सभी राज्यों में शीर्ष स्थान पर आया है? तो यह राज्य है महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर ए। तो एफडीआई का फुल फॉर्म होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। तो वैश्विक प्रतिकूल परिस्थितियों के कारण एफडीआई की कमी के बावजूद भारत विश्व अर्थव्यवस्था में एक उज्जवल स्थान बना हुआ है। और वित्तीय वर्ष 2021-22, यह जो है वर्ष आपको याद रखना है, जो फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में भारत को अब तक का सबसे अधिक तिरासी दशमलव पाँच सात बिलियन अमेरिकी डॉलर का एफडीआई प्रवाह हुआ था। ठीक है, वित्तीय वर्ष 2023 की अगर बात करें तो वित्तीय वर्ष 2023 में वैश्विक अनिश्चितताओं के कारण एफडीआई प्रवाह, जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फ्लो है, उसमें गिरावट देखी गई है और वित्तीय वर्ष 2023 में कुल एफडीआई का प्रवाह 70.97 बिलियन अमेरिकी डॉलर था। यह था हमारा 15 और 16 दिसंबर से संबंधित इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की घटनाएं। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। और इस वीडियो के पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram channel the Prayagraj institute को ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो के पीडीएफ को प्राप्त कीजिए। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।